प्रेंच्वीन नहीं प messain आरव व्रसाथ में लोग खेति करने करने के लिए फरेंच्वीन करें नहीं जने रहने के हैं उलाएदिनिस ए धारी नूमा उले देके हैं लतानुमा का क्लाइमर होती है जिसकी बेल के रूप में चलती है और फेंच्वीन जो हम जो फली आती है हरी सब्जी के रूप में उसका प्रियो करते हैं खाने में बजार में आप देखेंगे हरी फलियां पीली कलर की फलियां बजार में उपलब रहती है जो खाने में पुछक्त तत्व से भरपूर एक सब्जी होती है इसलिए इसकी खेती हमेशा किसानवाइएं करने चाहिए जो फैदेमन्द का एक सोदा होता है और जरसे पठारी राज्यों में कि हम जून के महीने में इसकी खेती शुरुआत कर देते हैं जो जुलाई अगर्स बरसाद में को इसका उत्वादन मिल जाता है तो जैसा कि इनोंने पूछा उसमें क्या होता है जो फ्रेंच्वीन की खेती के लिए जो बीज हम लेते प्रमारित संस्ता से बीज करीदें किसानवाई क्या करते हैं कि हम बीज अच्छा न होने के करन उनको नुक्षान उठाना पड़ता ह तो सबसे पहले उनको ध्यान देना है कि हम किसी प्रमारित संस्ता क्रिश्वी ज्यान केंद्र है विश्वी ज्याले के आउटलेट हैं जो प्रमारित दुकाने हैं उनसे ही बीज करीदें और बीज की मातरा के लिए जैसे के हम बात करें दें दो तरह कि फ्रेंच्वीन होती और एक जाडी नुमा तो जाडी नुमा जो होती है उसका असी से सो किलोराम बीज प्रती एक्टर की दर्से हम रोपाई लगा सकते हैं और जो लता नुमा होती है उसका हम 30 से 40 किलो भी प्रती एक्टर की दर्से आपसकता होती है अच्छा बात करते हैं बीज तो हमने ले लिय और कीड़े उसमें नहीं लगें और तो हम क्या करेंगे जो बीज हम ले रहे हैं उसको एक किसी सफेद पॉलिथीन पर बेचा ले या कोई बरतन ले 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 उसमें दो ग्राम प्रत किलो ग्राम बीज की दर से दवा मिलाएं दवा जो है तीराम है कैप्टान हम है कारवन डाज कोई भी फिंजी सैड दवा आपको मिल जाते हैं उस दवा को डाल करके हलका पानी चीटे और धीमें दीमें मिला जैसे बालों सीमेंडों घर बनाते समय मिलाते हैं तो देखेंगे एक लेयर उसकी उपर कलर की चड़ जाती है तो इसे क्या होता जो भी बाहर से आने वाले ज क्यों करते समय है और जू?' गर्ळशा जाहरी गijल знаешь को सबगों से पढ़े से सikleक्राई के दूरी टूरी जैसे लते वालों वाली होती है उसका हम यह यह उतित पंक्ती से दूरी कम रखते हैं यह से 35 से 40 संट् citrus 40-50 cm लगते वाली होती है तो उसका हम सौ सेंटी मिटर रखते हैं कि वह जादे फैलती है उसकी बेल चलती है और बीज से बीज की दूरी दस सेंटी मिटर रखते हैं यह हमें विशिद्यान दरखना होगा खेत की तैयारी के लिए जैसे जून का महिना शुरू होता है तो हम 2- तीन जो है मिट्टी पलटने वाली हल से गुड़ाई करेंगे मिट्टी जब भुरुबुरी हो जाएगी तो पाटा लगा देंगे और शम्तल कर रहेंगे उसको सम्तल करने के बाद में जो हमारा बीज है उसको लाइन से लाइन की दूरी उसी लाइन से लाइन की दूरी पर हम बीजों को रोपाई करेंगे और उसमें एक चीज का विशेद्धान रखेंगे खेत की तैयारी करते समय खाद में उर्वरक जैसे गोबर की खाद, शड़ी हुई गोबर की खाद का प्रियोग करना है अगर थोड़ा सा बकच्चा गोबर होगा तो उसमें हमें दीमक लगने का बहे रहता इसलिए सड़ी गोबर की खाद बीस टन प्रिती हेक्टर की दर से उसमें डालेंगे और नाइट्रोजन, फास्पॉरस, पोटास, बीस किलो नाइट्रोजन, पचास किलो फास्पॉरस, साटे किलो पोटास, इसकी मात्रा को हम खेत की तैयारी करते समय मिला देंग नाइट्रोजन की जो मात्रा है, उसका आधा भाग मिलाएंगे और फास्पॉरस, पोटास की पूरी मात्रा मिलाएंगे, तो नाइट्रोजन का जो आधा भाग बचा हुआ है, उसको हम क्या करेंगे, दो बागों बाट लेंगे, यसे 10 किलो बचा है, तो पांच-पांच किल और विकाजा अच्छा होगा राने वाले शमय में अधिक मुनाफा में वो फशल देगी